Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे एंड आपकी जो प्रिपरेशन है वो अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि हमको पता है कि बीपीएससी का जो एग्ज़ाम है वो है तेरह एंड चौदह दिसंबर को, ठीक है, और 99% ये एग्ज़ाम इसी डेट को होगा, तो आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो उसी हिसाब से रखिएगा। और हम स्टार्ट कर चुके हैं already Bihar special GK. First जो वीडियो है आपको introduction का छः सिक्स मिनट का वीडियो था, मिल चुका है। आज हम करेंगे सेकंड पार्ट introduction का, ठीक है। इससे पहले अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट। देखिए फर्स्ट पार्ट में हमने यही किया था और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और सेकंड पार्ट करते हैं। पहले हमने सोचा था कि सेकंड पार्ट थोड़ा बाद में करेंगे, बट क्योंकि introduction है एक तरीके से तो हम जो है चीज़ें देख लेते हैं, वो भी बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। कंटिन्यू करते हैं। फर्स्ट इन बिहार, ठीक है। फर्स्ट सीएम कौन थे बिहार के? श्री कृष्णा सिंह बने थे 1946 से 1961। फर्स्ट गवर्नर बिहार के जयराम दास दौलतराम। और फर्स्ट कौन थे जिन्होंने रिसीव किया था ज्ञानपीठ अवार्ड बिहार से? डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर ने अपनी जो उनकी उर्वशी जो लिखी थी उन्होंने, उसके लिए कब मिला था इन्हें? इंपॉर्टेंट है ज्ञानपीठ अवार्ड 1972 में मिला था, ठीक है। First to ascended to the throne of Delhi Sher Shah Suri, मतलब बिहार से जो थे जिन्होंने दिल्ली जो है थ्रोन दिल्ली का संभाला था, शेर शाह सूरी ने संभाला था। और ये आपको पता होगा कहाँ से थे, कहाँ जन्म हुआ था इनका? सासाराम बिहार में, ठीक है। First deputy minister of India Jagjivan Ram बने थे। First to be award the Ashoka Chakra late Randhir Verma. देखिए अशोक चक्र, चक्र, कीर्ति चक्र ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है इस बार, ठीक है, ये आप कर लेना अच्छे से। और हमारा जो है करंट अफेयर का पेड कोर्स हो गया है लॉन्च, आप प्लीज़ वो कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा वर्थ रहने वाला है आपके लिए आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए। इसमें हम एट मंथ का करंट अफेयर करेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है। जो आपको इसकी डिटेल्स है वो हमारे telegram channel पे मिल जाएगी करंट अफेयर कोर्स की, ठीक है। First to be award the Ashoka Chakra ये कर चुके हैं हम। First ancient university Nalanda university fifth century में बनी थी। अब आप मुझे बताइए किसने बनाई थी, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोग आंसर नहीं देते हैं, प्लीज़ आंसर ज़रूर दीजिएगा अपना। मॉडर्न यूनिवर्सिटी पटना 1917 में बनी थी। फर्स्ट वीमेन सीएम बिहार की कौन थी? Rabri Devi. First Dalit CM Bihar से Bhola Paswan Shastri. First Muslim CM Bihar के कौन थे? अब्दुल गफूर, ठीक है।
फर्स्ट मुस्लिम गवर्नर बिहार के बने थे Zakir Hussain. First independent not belonging to any political party CM कौन बने थे? महामाया प्रसाद सिन्हा। अभी जो आगे का पॉइंट हम करेंगे ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम्स में बहुत आते हैं इसमें से question. First daily Hindu newspaper Bihar का कौन था, कौन सा था? सर्वहितैषी था, 1882 में हुआ था ये published. First weekly Hindi newspaper Bihar Bandhu था। देखिए आपको कहीं कहीं ना ये जैसी जो बुक मैंने आपको सजेस्ट की थी उसमें भी आपको 1874 दिख रहा है, लेकिन मैंने इसके बारे में सर्च किया बहुत अच्छे से और इसमें ऑलरेडी क्वेश्चन आ भी चुका है बिहार पीसीएस में, ठीक है। तो इसमें 1872 है। अगर आपको भरोसा ना हो तो प्लीज़ आप एक बार अपनी तरफ से भी चेक कर लीजिए कि बिहार बंधु कब आया था बिहार में। 1872 में पब्लिश हुआ था बिहार शरीफ से और इसके एडिटर थे हसन अली, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि बिहार बंधु के एडिटर कौन थे और फाउंड किया था मदन मोहन भट्ट एंड केशवराम भट्ट ने। आप हमारा चैनल कर लीजिएगा ज्वाइन, बहुत ही जल्दी हम पेड जो है कोर्स लेके आने वाले हैं Biharspecialgk का। और इसमें देखिए आपको मैंने जो ये बुक सजेस्ट की थी ना, एटलीस्ट प्रीलिम्स के लिए आपको ये बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ मैं प्रोवाइड करा दूंगी। लेकिन प्लीज़ प्लीज़ आपको जो पोल दिए जाते हैं ना, आप उसमें हॉनेस्ट आंसर दिया करिए कि आपको चाहिए पेड कोर्स, उसी हिसाब से हम लॉन्च करेंगे, ठीक है। अभी जैसे कि ठीक है, देखिए ज़्यादा लोग होते हैं तो मोटिवेशन भी ज़्यादा मिलता है और चीज़ें और भी ज़्यादा इम्प्रूव करके लाने की हम कोशिश करते हैं, ठीक है। फर्स्ट इंग्लिश डेली न्यूज़पेपर, ये क्वेश्चन ऑलरेडी देखिए सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी जो हुआ था उसमें आ चुका है। द सर्च लाइन स्टार्ट किया था 1918 में सच्चिदानंद सिन्हा ने प्लस सैयद हसन के द्वारा। फर्स्ट एडिटर कौन थे इसके? मुरली मनोहर प्रसाद थे और लॉन्गेस्ट टाइम के लिए भी यही थी, ठीक है। कभी-कभी ऑप्शन में क्या करते हैं, सिर्फ यही दे देता है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और अदर एडिटर्स की बात करें तो सैयद हैदर हुसैन, महेश्वर प्रसाद और कुछ टाइम के लिए एस रंगा अय्यर और सी एस आर सोमा सोमैया जुलू भी इसके एडिटर रहे थे कुछ टाइम के लिए सिर्फ, ठीक है। देखिए बुक में तो ना बहुत कुछ दे रखा था, लेकिन हमने यहाँ पे वही किया है जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, और जो क्वेश्चंस बार-बार आपके एग्जाम्स में आ चुके हैं। फर्स्ट इंग्लिश वीकली न्यूज़पेपर बिहार का कौन सा था? द बिहार हेराल्ड, और इसे स्टार्ट किया था गुरु प्रसाद सेन, ठीक है। हिस्टोरिक अर्थक्वेक बिहार में कब आया था? 1934 में। फर्स्ट नियोलिथिक एज ऑर्नामेंट कहाँ मिला था? चिरांद छपरा में। देखिए हम ना पहले सोच रहे थे कि जो आपके छः मिनट की introduction की वीडियो, उसके बाद हम सीधे डायरेक्ट एंशिएंट हिस्ट्री से स्टार्ट करते हैं। बट हमें लगा कि ये टॉपिक भी करना ही है और क्योंकि इम्पोर्टेंट भी है तो चलो पहले ये कंप्लीट कर देते हैं। First oil refinery centre of Bihar Barauni में है। First irrigation project of Bihar कौन सा था? Son project. First sugar mill in Bihar Marhaura 1904 में, ठीक है। Important person by their surname and birth place, ठीक है। तो इसमें एक्चुअली जो बुक में थे ना आपके दो तीन पैराग्राफ में दिया हुआ था, हमने सब में मिला लिया है। तो जहाँ जहाँ आपको बर्थ प्लेस ना दिखे आप चाहे तो अपनी तरफ से भी ऐड कर सकते हैं, वहाँ पे बुक में नहीं था, ठीक है। बेसिकली आपको इम्पोर्टेंट ही याद रखना है, तो बहुत ज़्यादा चीज़ें करेंगे तो आप भूल जाएंगे, ठीक है। जयप्रकाश नारायण, इन्हें लोकनायक और जेपी के नाम से जाना जाता है और इनका बर्थ प्लेस क्या था? सीता बदैरा छपरा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बहुत ही जाना माना, राजेंद्र प्रसाद बहुत ही जाना माना नाम है, इन्हें देश रत्न और अजात शत्रु कहते हैं। और ये इनका बर्थ प्लेस कहाँ पे है? जयादई सिवान। वीर कुंवर सिंह, जो रिवॉल्ट हुआ था आपका 1857 का, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इन्होंने और इन्होंने इनको बाबू के नाम से जाना जाता है और कहाँ से बिलोंग करते थे? जगदीशपुर भोजपुर से, ठीक है। विद्यापति, इन्हें मैथिल कोकिल और महाकवि कहते हैं। बिस्फी मधुबनी इनका बर्थ प्लेस है। डॉक्टर श्री कृष्णा बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है इन्हें और बारबीघा मुंगेर इनका जो है बर्थ प्लेस है। देखिए वैसे कोशिश यही रहती है कि किसी भी फैक्ट में कुछ भी गलती ना हो, बट पॉइंट वन परसेंट किसी फैक्ट में कुछ गलती हो जाती है तो प्लीज़ आप लोग भी अपनी तरफ से बताइएगा। और हमारी भी कोशिश रहती है कि हम अगर कुछ ऐसा होता है तो उसी वीडियो, इसी वीडियो के नीचे आपको एक मैसेज मिल जाएगा पिन करा हुआ, वहाँ पे हम आपको बता देते हैं, ठीक है। आप भी अपनी तरफ से बता दीजिएगा अगर आपको कुछ नया पता चलता है तो। रामधारी सिंह दिनकर, नेशनल पोएट, राष्ट्रकवि सिमरिया मुंगेर, जो हमने पढ़ा ना कि फर्स्ट जो ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था बिहार से जो थे उन्हें रामधारी सिंह दिनकर को मिला था उर्वशी के लिए, ठीक है। कब मिला था अभी पढ़ा हमने। बाबू जगजीवन राम, बाबू जी, देखिए यहाँ पे वीर कुंवर सिंह को बाबू के नाम से जानते हैं एंड बाबू जगजीवन राम को जानते हैं बाबू जी के नाम से। वैद्यनाथ मिश्रा, इन्हें बाबा और नागार्जुना, देखिए जैसे अलग से नाम जो है ना अजात शत्रु, नागार्जुना, ये और ऐसे बिहार केसरी और बिहार विभूति, ये आपको पता होना चाहिए, थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Janardan Prasad justice of peace के नाम से जाना जाता है। डॉक्टर अनुग्रह नारायण बिहार विभूति कहते हैं इन्हें। देखिए जब हम इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज ऑफ बिहार पढ़ेंगे, बेसिकली Modern History के उसमें पढ़ते हैं हम लास्ट पार्ट में, तो हम इसमें इनके बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी एक तरीके से introduction पार्ट देख रहे हैं हम, तो जितनी इन्फॉर्मेशन चाहिए इसमें हम उतनी ही लेकर आए हैं, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह, पटना सिटी पटना में इनका जन्म हुआ था।
कौटिल्य, अश्वघोष, चंद्रगुप्ता मौर्य, आर्यभट्टा। पाटलिपुत्र में इनका हुआ था जन्म। महावीरा का हुआ था कुंडाग्राम में। शेरशाह सूरी सासाराम, शिव पूजन सहाय का जन्म हुआ था ओनकास भोजपुर में, ठीक है। Again this is important, Bharat Ratna awardees जो बिहार से हैं वो हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्हें मिला था 1962 में। डॉक्टर जाकिर हुसैन जो फोर्थ गवर्नर बने थे बिहार के, 1963 में इन्हें भारत रत्न मिला। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद और जे आर डी टाटा को 1992 में मिला। जयप्रकाश नारायण को कब मिला भारत रत्न अवार्ड? 1999। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान 2001 में मिला इन्हें भारत रत्न अवार्ड। और ये कहाँ पे हुए थे, इनका जन्म हुआ, कहाँ हुआ था? डुमरांव में, जब बिहार एंड उड़ीसा प्रोविंस था ना उस टाइम पे, वहाँ हुआ था इनका डुमरांव में 1921 के आसपास लगभग। और ये शहनाई मास्टर हैं, दिस इज इम्पोर्टेंट, ठीक है। देखिए बेसिकली घराना जो है होता है ना म्यूजिक पे, वो हम कर चुके हैं आपके, या फिर शायद अभी करेंगे आगे की वीडियोस में यूपी जीके में, ठीक है, यूपी का कल्चर में। तो अगर आप यूपी पीसीएस टारगेट कर रहे हैं तो प्लीज़ वो वीडियोस भी देख लीजिएगा, उसमें हम लगभग Modern History आपका पूरा पूरा हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं और ज्योग्राफी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। बिहार फर्स्ट इन वर्ल्ड, ठीक है, मतलब पूरे वर्ल्ड में बिहार में क्या, मतलब बिहार से फर्स्ट इन वर्ल्ड में था, तो the first democratic republic of world कौन सी थी? वज्जी सिंह वैशाली, ठीक है। First university in world Nalanda university थी। और आप बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में, जैसा कि मैंने आपको पहले पूछा कि नालंदा यूनिवर्सिटी किसने बनाई थी, कौन से राजा के टाइम पे बनी थी। First emperor of world who laid down the weapon, emperor Ashoka ने जो कलिंगा वॉर हुआ था ना, आई थिंक उसके बाद। First mathematician of world Aryabhata. Oldest glorious ancient reputed city in world Pataliputra. First yoga university in world Munger. First world highest Buddha stupa Kesariya Champaran, ठीक है। UNESCO world heritage site Bihar में कितनी है? दो साइट है, वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए ये ऐसा ही तो ये जो कुछ क्वेश्चंस होते हैं ना फेवरेट होते हैं। अब क्योंकि बिहार पीसीएस ने बोला है कि वो जो अपने हैं फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जो है क्वेश्चंस वो यूपीएससी पैटर्न पर लेकर आएगा, बट द पॉइंट इज जो आपका स्टेट स्पेशल जीके है वो बदल थोड़ी जाएगा। हाँ, थोड़ा डीप क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा चुके जा सकते हैं, थोड़ा सा पहले वन लाइनर पूछते थे, तो इसलिए आपको फैक्ट पे कमांड होना बहुत ज़रूरी हो, होती है। मतलब जो क्वेश्चन इजी हो ना, जहाँ पे सब सही कर रहे हैं वहाँ पे आप गलत नहीं करना चाहिए, वहीं आप कंपटीशन में, में थोड़ा आउट हो जाते हैं, ठीक है। अगर 99% लोग वो क्वेश्चन गलत कर रहे हैं और आप सही कर रहे हैं तो उससे कंपटीशन नहीं बनता, लेकिन 99% 90% लोग उस क्वेश्चन को सही कर रहे हैं और आप गलत कर रहे हैं तो वहीं आप कंपटीशन से आउट हो जाते हैं, ठीक है।
First is archaeological site of Nalanda Mahavihara, that is Nalanda University, 2016 में मिला था ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का टैग इसे। और महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स बोधगया में है, 2002 में मिला था इसको ये टैग, ठीक है। अब हमने पढ़ा पहले कि जो बिहार से जो चीज़ें थी वो फर्स्ट इन वर्ल्ड, ठीक है, और अब पढ़ेंगे Bihar first in India. First president of India Bihar से थे इंडिया के doctor Rajendra Prasad. First mathematician और इन इंडिया आर्यभट्टा थे, बिहार से थे। First chairman of constitution assembly, constituent assembly temporary देखिए सच्चिदानंद सिन्हा थे और परमानेंट बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब आप मुझे बताइए कौन सी डेट पर सच्चिदानंद सिन्हा बने थे और कौन सी डेट पर परमानेंट, अ, चेयरमैन बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी बार बार पूछा जा चुका है बिहार पीसीएस में और भी एग्जाम्स में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। First Indian governor during British period S P Sinha 1921 में बने थे ये। सत्येंद्र, इनका नाम पूरा नाम था सत्येंद्र प्रसन्नो सिन्हा और कहीं कहीं ने सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा भी कहते हैं, ठीक है। ये थे first governor of Bihar and Orissa, first Indian advocate general of Bengal, first Indian to become a member of viceroy executive council and first Indian to become member of British ministry, ठीक है। सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है। First satyagraha of Mahatma Gandhi Champaran में हुआ, बिहार में 1917 में। अब आप मुझे बताइए, बहुत ही मतलब फेवरेट क्वेश्चन है एक तरीके से स्टेट पीसीएस का और खासकर बिहार पीसीएस का, कि किसके बुलाने पे महात्मा गांधी चंपारण गए थे, कौन सा, कौन सा फार्मर था जो महात्मा गांधी से मिला था और उसने इनवाइट किया था महात्मा गांधी को कि वो चंपारण आए। First hand written documentary evidence Ashoka period का बिहार से मिला। And first women Lok Sabha speaker of India Meira Kumar बनी 2009 में, ठीक है। Longest river bridge, bridge Mahatma Gandhi Setu 5.6 kilometre Patna to Hajipur का बना इंडिया में। First state to initiate BSNL mobile service Bihar. देखिए ऐसा कुछ होता है ना तो ये इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि अभी जो रिसेंट का जो न्यूज़ है जो बहुत ही मतलब एक तरीके से हॉट टॉपिक है वो है आपका यूनिफाइड पेंशन सिस्टम, ठीक है। अब, अब मैंने आपको ऑलरेडी करंट अफेयर में करा दिया है कि यूनिफाइड पेंशन सिस्टम को लॉन्च करने वाला फर्स्ट जो स्टेट है वो कौन सा बन गया। अब ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं, ठीक है। तो आप मुझे बताएं अगर आपको पता है कमेंट बॉक्स में। First state to provide 50% women reservation in Panchayati Raj Bihar, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत। इसीलिए मतलब मेंस में तो ऑब्वियसली बात है पंचायती राज से क्वेश्चन आता ही आता है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है एक तरीके से। Biggest animal fair of India Sonpur fair, जो कि है confluence of Ganga and Gandak. First chairman of Bihar legislative assembly Ram Dayalu Singh बने 1937 में। और first state to launch e Shakti project Paliganj से लॉन्च किया गया था ये बिहार में, ठीक है।
आई होप आपको वीडियो सही लग रहा हो, तो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ यार एक कमेंट कर देना कि हाँ हम चाहते हैं कि आगे आप इसको सीरीज़ को कंटिन्यू रखें। उससे क्या होता है कि चीज़ें आपको थोड़ा मोटिवेट करती हैं कि हाँ तभी हम रिकॉर्ड करेंगे, तभी हम वीडियोस लेकर आएंगे, ठीक है। Research institution in Bihar, central fuel research institute Jalgodra में है, राजेंद्र मेमोरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट अगमकुआं पटना में है, ठीक है। बिहार रिसर्च इंस्टीट्यूट पटना में, KP Jaiswal research institute and doctor A N Sinha research institute Patna में है, ठीक है। रिसर्च सेंटर की बात करें तो TB demonstration and training centre Patna और दरभंगा दो, दोनों जगह है ये, ठीक है। और सेंट्रल फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूट तो हमने पढ़ा अभी कहाँ पे, जलगोदरा में। Agriculture forestry colleges and university, Bihar agriculture college Bhagalpur में है और Tirhut college of agriculture Muzaffarpur में है। राजेंद्र एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। पूसा समस्तीपुर में है। Faculty of forestry science Samastipur में है, ठीक है। यूनिवर्सिटीज़ की बात कर ले, देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे कि Aryabhatta knowledge university, Chanakya law university, Chanakya law university, ठीक है। नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी, मजरूल हक अरबी फारसी यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, पटना में है सारी, ठीक है। मगध यूनिवर्सिटी मगध में, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर में है। तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी, ऑब्वियस सी बात है भागलपुर आ गया तो भागलपुर में ही होगी। ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा में है। अभी जैसे जो कि फेमस पर्सनालिटीज़ के नाम पर जो भी यूनिवर्सिटी कुछ या फिर रिसर्च इंस्टीट्यूट वगैरह होते हैं ना, वो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा में है, वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी अरहा में है, ठीक है। क्यों, हमने पढ़ा ना कि ये कुंवर जी जो थे जिन्होंने 1857 रिवोल्ट में बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा इनका योगदान था, तो ये कहाँ से बिलोंग करते थे, अरहा से करते थे बिहार में, ठीक है। राजेंद्र एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पूसा में है। नेक्स्ट इज वेटरनरी कॉलेजेस की बात करें तो बिहार वेटरनरी वेटरनरी कॉलेज है पटना में, faculty of veterinary science and animal husbandry है समस्तीपुर में। आप मुझे बताइए इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो देखिए ये आपका एक छोटा सा वीडियो था और एक तरीके से आप पूरा बिहार के जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं ना, ये पूरे आपके इस वीडियो में आ गए। और जो फर्स्ट वाला जो पार्ट है जो सिक्स मिनट का है वो ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बाद हम सेंसस और फॉरेस्ट सर्विस रिपोर्ट जो है वो वीडियो लेके आ जाएंगे आप लोगों के लिए। और एक ये फिर चारों वीडियोस, ठीक है, मर्ज करके आपको एक introduction का वीडियो मिल जाएगा। बेसिकली आप हमारा जो पेड कोर्स है वो भी कर लीजिएगा, telegram channel आप बेसिकली ज्वाइन कर लीजिए, जब भी कोर्स होगा लॉन्च आपको पता चल जाएगा। करंट अफेयर कोर्स हम ऑलरेडी लॉन्च कर चुके हैं, एटीन अक्टूबर से आपका स्टार्ट हो रहा है करंट अफेयर कोर्स, ठीक है। अगर उसमें बहुत अच्छा एक जो होता है कुछ स्टूडेंट हो जाएंगे तभी करेंगे, अभी तक इतने स्टूडेंट नहीं है क्योंकि यार देखो मेहनत तो उतनी ही लगती है, क्योंकि उसमें और भी चीज़ें होंगी, सिर्फ नोट्स ही प्रोवाइड नहीं कराना होता है, वो और भी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिएगा, telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा हमारा, वहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। बस पढ़ते रहो अच्छे से, और एंड में प्लीज़ यार लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। अच्छे से पढ़ते रहो। All the best, take care.